दोस्तों आज का दिन दो चीजों को लोके बहुत महत पूर्ण है दोस्तों आज हमारे श्री नरेंद्र मोधी जी का जनम दिन है आज वो दोस्तों पूरे बहतर वर्ष अपने जीवन की पूरे कर चुके है इनका जन्म जो हुआ था ना वो 17 सतंबर 1950 में हुआ था दोस्तों ऐसे महान लीडर के जनम जिन को हमें याद रखना चाहिए इसी के साथ सबसे इंपॉर्टेंट जो बात है दोस्तों वो है इनसे रिलेटेड इनके गिफ्ट की जी हाँ दोस्तों इन्होंने भारत को आठ चीते अपने उपहार में दिये हैं ये वो चीते हैं दोस्तों जो भारत सरकार ने 1952 में एक्सिंट बता दिये थे 1952 में भारत सरकार ने दोस्तों इनको घोशित कर दिया था कि भारत में ये जाती विलुप्त हो गई है 1948 में लास्ट जो चीता देखा गया था वो 36 गड़ के साल नेशनल पार्क में दिखा गया था और 1952 में भारत सरकार ने इनको एक्सिंट घोशित कर दिया उसके बास से दोस्तों 2022 में नरेंद मोदी जी के जनम दिन पर ये चीते नामीबिया के विंड होईक शहर से लाए गए हैं और ये भारत में सबसे पहले नामीबिया से लाए गए हैं राजस्थान के जैपुर में और दोस्तों जैपुर से इनको लाया जाएगा MPK कुनो नेशनल पार्क में दोस्तों इससे भी जारा इंपॉर्टेंट ये है कि मैं आपको बताना चाहूंगा कि नामीबिया से जब इनको लाया जा रहा था तो दोस्तों इनको एक विशेश प्रकार के एरक्राफ्ट में लाया गया है जिसका नाम था बोईंग 747 जम्बो जैड यहां ये special प्रकार का customization किया गया था इन चीतों को लाने के लिए दोस्तों इन चीतां को लेके बात यही नहीं थमेगी एक्शल में ये जो project है चीतां का ये 5-year project है नरेंद्र मोदी जी ने जो ये 8 चीताज जो जो ये gift किये है ये चीताज एक्शल में भारत में 40 चीताओं की संख्या में लाई जाएंगे और 5 साल के अंतरगत और 5 साल के अंदर-अंदर इनकी संख्या 40 बढ़ा दी जाएगी तो दोस्तों आपको बताना है कि ये जो चीते लाए जा रहे है नामीबिया से Namibia किस continent में आता है और साथी साथ आपको ये भी बताना है कि Namibia की currency क्या है जिहां ये दो questions आप मुझे मेरे comment box पर answer देंगे इन दो questions का that's it